उत्रपरदेश के मुरादाबाद में पुरानी रंजिश के चलते एक व्यक्ति की गोली मार कर हत्या करती गई हत्या की स्वारदात के बाद शेत्र में संसनी फैल गई सुचना पर मोके पर पहुँची पुलिस ने मृतक के शब को कबजे में लेकर पोस्ट मार्टन के लिए भेज दिया फोरिंसिंग टीम ने मोके पर पहुँच कर साक्षे जुटाए वहीं मृतक के परिचनों की तहरेर पर मुकदमा दर्जकर आगे की कारेवाही शुरू कर दी गई फिलहाल आरोप्य की तलाश में पुलिस टीमें गाउं में दबिश दे रही है कटगर शेतर के ग्राम दोडबाग में सुभे सवेरे पुरानी रंजिश के चलते एक व्यक्ति को सरे आम गोली मार कर मोत की घाट उतार दिया गया वारदात को अन्जाम देने के बाद आरोपी मोके से फरार हो गए बताया जा रहा है कि दो पक्षों के विवाद में बीते एक वर्ष से एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई थी जिसके आरोप में मृतिक आमीर भी नामज़त था और जेल से जमानत पर बाहर आया था मृतिक के भतीजे के अनुसार आज सुभ है दूसरे पक्ष के लोगों ने आमीर को अकेले पाकर दबोच लिया और उसकी गोली मार कर सिरेयाम हत्या करती गई दिन दिहाडे हुई इस वारदात के बाद शेत्र में संसनी का महोल है सूचला पर पहुँची पूलिस ने ग्राम में आरोपियों की धरपकड शुरू करती फोरेंसिंग टीम ने मोके पर वारदात पर पहुच कर साक्षे जुटाए और महीं मृतक के परिचनों से पूलिस ने बात करके जाज़परताल को आगे बढ़ाया पूलिस के नुसार पुरानी रंजिश के चलते हत्या हुई है और मृतक के परिचनों के द्वारा दे गई तहरीर पर कारेवाही की जा रही है आरोपियों की तलाश में पूलिस टीम लगातार दविश्टे रही है मुरादा बास समादाता बाजी देली की रिपोर्ट जो भी बास चल ला है इससे पहले भी जो यह जो अक्षार हुए है इनके उपर कोई मुकदमा मेरो पर भी था मेरे पापा को पर भी था पांच जोनों के नाम थे जब हनीप मरा था रंजिस कब से चली आ रही है जब सा हनीप मरा था यह दिवाली वाली दिन की 27 तारीख 10 माहिना और 2019 पती यह मेरे मुरादन अमीर कोई कोई चकन ना कोई लड़ाई कैसा दंगा नहीं खुदी चले गए घेर माई को कोई बात नहीं थी किस तरा को हमें खाना बना रहे हमें कोई पता ना क्या हुआ उदार हमें कोई पता ना क्या हो रहा है कोई करना जो भी प्ली ने हो गई हैं ऐसे ही लेडे सब्सक्राइपक्राइपने के लिए बैल इकन को एकन को क्लिक कर हुमारे जैनल कुद लाइप, शेयर-आण सब्सक्राइब करें, हैन्ने बाद।